नमस्कार दोस्तो एक वार और आयू विदेन मेडिसन चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी को बताऊंगा हिंग के विशेस फायदों के बारे में हिंग के बारे में तो दोस्तो आप सभी जानते हैं गरों के अंदर हिंग का इस्तिमल किस ल मिलेगी तो चलिए दोस्तों जानते हैं हिंग के विशेज फायदों के बारे में दोस्तों मैं आपको ऐसे दो फायदों के बारे में बताऊंगा अगर आप हिंग का इस्तिमाल करोगे तो आपको विशेज शुरूप से जो फायदा मिलेगा या फिर दोस्तों किसी को किसी परक किया जाता है आज की समय में नहीं दोस्तों बहले ही आज से 2000-3000 साल पहले से हिंग का इस्तेमाल उस रोग के लिए किया जाता है तो चलिए दोस्तों जानते हैं वो कौन सा रोग है और किस परकास वो आपके लिए हिंग फायद मन्द रहेजी चलिए दोस्तों जानते हैं इस व अगर किसी को गैस बनने की प्रॉलम है तो उसमें हिंग का इस्तिमाल किया जाता है दोस्तों जिन लोगों को गैस की प्रॉलम होती है उन्हें हिंग का इस्तिमाल करना चाहिए लेकिन दोस्तों उनको सही तरीका नहीं पता है तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको सही तरीके के बारे में बताऊंगा एक ऐसा आज यूई दिकनुस्का जिसका इस्तिमाल करने से अफारा और दर्द में तुरंती लाब मिलेगा हिंग को जल के अंदर गिसकर नाबी के आस पास लेप करने से अफारा और दर्द में लाप रापत होता है दोस्तों आप हिंग को पानी के साथ डाल कर पीवी सकते हो और नाबी के और पास या फिर और पास लगाओगे तो भी दोस्तो आपको अफारा और दर्थ में बहुत ज़्यादा मिलेगा दोस्तो इसके दूसरा फायदा जान लेते हैं दोस्तो जो हिंग का दूसरा फायदा है वो होता है दोस्तो सर्दी खांसी जुकाम में आपको मदद मिलती है हिंग को दूद के अंदर गिसकर चाती पर लेप करने से सर्दी खांसे जुकाम में आपको फायदा मिलता है जा फिर दोस्तो दूद के अंदर हिंग को डाल कर पीने से भी सर्दी खांसे जुकाम से आपको रहात मिलती है तो दोस्तो ये थे हें किया दो फायते जो कि आपने इस वीडियो में जाने हैं दोस्तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यहां मैं कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही और बेल आइगन को जरूर दवाएं ताकि न्यूव वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके इसके साथ ही दोस्तो अगर आप हमसे कुछ पूशना चाहते हो तो आपको डिस्केशन बॉक्स में इंस्टाग्राम लिंक मिलेगी अब हाँ पर जा कर हमको फोलो करें और उसके बाद दोस्तो आप अपना कोई भी कुछ पूशन पूश सकते हो दोस्तो अपने सुझाव के लिए कमेंट जरूर करें दोस्तो आज को वीडियो में इतना ही मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार